हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Hydraulic Machines के बारे में। Hydraulic Machines वो मशीनें होती हैं जो पास्कल्स लॉ के ऊपर ऑपरेट करती हैं। शुरू करेंगे hydraulic press के साथ। Hydraulic press वो होती है जो कि यहाँ पे रखे सब्सटेंस को हाई प्रेशर से Press कर देती है। यहाँ पे फूड आइटम्स हो सकते हैं या फिर शुगर केन हो सकता है जिसे जूस निकालने के लिए Press किया जा सकता है, या फिर किसी चीज़ का ऑयल निकालने के लिए यहाँ पे रखा जा सकता है। और ऐसे ही वेरियस चीज़ों के लिए हाइड्रोलिक प्रेशर के यूज़ होते हैं जहाँ पे हाई प्रेशर से Press करना होता है। सो, अगर इसका कंस्ट्रक्शन समझे तो एक hydraulic press दो हॉलो सिलेंडर से बनी होती है, cylinder P and cylinder Q, जिनके अंदर दो वाल्व फिट होती हैं, एक वाल्व वन और एक वाल्व टू। और सिलेंडर पी के लिए एक मेन वाटर रिजर्वायर होता है जो कि एक कंसिस्टेंटली पानी से भरा हुआ होता है। Sectional area of cylinder Q होता है वो हमेशा सिलेंडर पी से हमेशा बड़ा होता है, यानी कि ये सिलेंडर विड्थ में ज़्यादा चौड़ा होगा as compare to cylinder P. And इनके अंदर water tight pistons, piston A और पिस्टन बी भी फिट किए जाते हैं, जिससे कि वाटर लीक ना हो, hydraulic press को डैमेज ना कर सके। और ये दोनों सिलेंडर एक पाइप के थ्रू कनेक्ट किए जाते हैं एक दूसरे से। तो इसमें से जो फर्स्ट सिलेंडर होता है पिस्टन ए, इसे पंप प्लंजर भी कहा जाता है, और जो पिस्टन बी है उसे Press प्लंजर भी कहा जाता है। सो इस कंस्ट्रक्शन में पिस्टन ए और पिस्टन बी कुछ इस तरीके से ऑपरेट करते हैं कि ये जो हैंडल है इसको ऑपरेट करके जो पिस्टन ए के ऊपर फोर्स एग्जर्ट की जाती है उसी रिलेशन में पिस्टन बी के ऊपर भी due to Pascal's law force exert होती है, जिसकी वजह से ये जो Press है ये Press डाउन या फिर रेज अप होती है। अगर हम यहाँ पे कोई सब्सटेंस रख के इस हैंडल को Press करते हैं सो वो प्रेशर जो एग्जर्ट होगा इस पिस्टन ए पे, वो प्रेशर इस लिक्विड के थ्रू ट्रांसमिट हो जाएगा और ये Press जो है इस सब्सटेंस को क्रश कर देगी। उसी तरीके से अगर हम इस हैंडल को लिफ्ट कर लेते हैं, यहाँ से जो प्रेशर एक्सर्टेड था वो कम हो जाएगा, जिसकी वजह से Press जो है वो रेज हो जाएगी। So in case without handle को विदाउट हैंडल को ऑपरेट किए या फिर कोई सी इमरजेंसी सिचुएशन में हम Press को रिलीज़ करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे एक वेल्व प्रोवाइड की जाती है, जिसे ओपन करने की वजह से ये जो लिक्विड है ये सारा का सारा रिजर्वायर में चला जाएगा और यहाँ पे प्रेशर जो है बिल्कुल कम हो जाएगा, जिसकी वजह से जो Press है वो रेज हो जाएगी। Hydraulic press का मेन कंपोनेंट ये है कि जो सिलेंडर क्यू है उस, उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया ज़्यादा है as compare to cylinder P because of the Pascal's law, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो ही एफ टू जो कि यहाँ पे एग्जर्ट होगी पिस्टन टू के ऊपर वो ज़्यादा होगी as compare to F one जो कि यहाँ पे एग्जर्ट होगी। Handle most of the times एक ह्यूमन के द्वारा हैंडल की जाती है और ह्यूमन के अंदर इतनी फोर्स नहीं होती कि वो इतने सारे मटेरियल को क्रश कर सके। हेंस पास्कल्स लॉ को यूज़ करके स्मॉल फोर्स जो कि अप्लाई की गई है ह्यूमन द्वारा, उसको उस फोर्स को इंक्रीमेंट करके यहाँ पे एफ टू पे लगाया जाता है, जिससे कि यहाँ पे रखा आइटम ईजिली क्रश हो जाता है एंड हमें आउटपुट मिल जाता है। अगर डिटेल में hydraulic press की वर्किंग समझें तो जब भी इस हैंडल को अपवर्ड्स पुश किया जाता है सो, ये पिस्टन है ये भी ऊपर की तरफ जाती है और ये वाल्व ऑटोमेटिकली ओपन हो जाती है, जबकि जिसके कारण जो रिजर्वायर है उसमें से वाटर ऊपर की तरफ आ जाता है और ये कम्प्लीटली फिल हो जाती है। उस, उसी तरीके से जब इसे नीचे पुश किया जाता है तो ये वाल्व क्लोज हो जाती है और ये सारा का सारा प्रेशर पिस्टन बी के ऊपर जाके अप्लाई हो जाता है। क्योंकि पिस्टन बी का क्रॉस सेक्शनल एरिया ज़्यादा है as compare to piston A, यहाँ पे फोर्स जो होगी वो ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू जो फोर्स यहाँ पे अप्लाई करी गई थी। और जब यहाँ पे प्रेशर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है तो इस हैंडल को तो इस हैंडल को रिलीज़ कर दिया जाता है, जिससे कि यहाँ पे प्रेशर कम होता है तो ये वाल्व क्लोज हो जाती है और ये सारा पानी अब रिजर्वायर की तरफ ट्रैवल करके वहाँ पे फिल हो जाता है। सो, इस मशीन के यूजेस कहाँ होते हैं वो देखते हैं। सो कॉटन बेल्स जो है उसे Press करने में hydraulic press का यूज़ होता है। बुक्स मैन्युफैक्चरिंग में भी hydraulic press का सिग्निफिकेंट यूजेस हैं। सीड ऑयल्स को निकालने में एग्रीकल्चरल इंडस्ट्री इसे वाइडली यूज़ करती है और गुड्स के ऊपर मोनोग्राम्स एनग्रेव करने के लिए hydraulic press का यूज़ किया जाता है। आगे बढ़ते हैं दूसरे एग्जाम्पल पे। सेकेंड एग्जाम्पल है hydraulic jack. जैसे कि आप नाम से समझ जाएंगे कि hydraulic jack जो है उसे हैवी व्हीकल्स को लिफ्ट करने में यूज़ किया जाता है। hydraulic jack हमें मोस्टली सर्विस स्टेशंस में देखने को मिलता है, जहाँ पे व्हीकल्स उनकी रिपेयरिंग के लिए आए हुए होते हैं और जो सर्विस एग्जीक्यूटिव्स हैं उनको किसी रीज़न की वजह से व्हीकल्स के अंडर पार्ट को एक्सेस करने की ज़रूरत होती है। तो इस मामले में hydraulic jack जो है ये इनकी सर्विस एग्जीक्यूटिव्स की काफ़ी हेल्प करता है, क्योंकि ये जो व्हीकल्स हैं उनको लिफ्ट कर देता है एट अ सर्टन हाइट। इसके कंस्ट्रक्शन को समझे तो इसमें दो सिलेंडर होते हैं, cylinder P and cylinder Q, जो कि एक ट्यूब के थ्रू कनेक्टेड होते हैं। जैसे कि हमने पास्कल लॉ में पढ़ा है, जैसे कि हमने Hydraulic Machines के प्रिंसिपल के थ्रू समझा है कि if the cross sectional area of piston B is greater than cross sectional area of piston A, then the force, then the same force exerted at piston A will be greater at piston B. क्योंकि हम हैवी व्हीकल्स पिस्टन बी के ऊपर प्लेस कर रहे हैं तो हमें यहाँ पे ज़्यादा फोर्स की रिक्वायरमेंट होगी, हेंस यहाँ पे जो पिस्टन बी है उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया भी ज़्यादा होगा। और सिलेंडर्स जो होते हैं वो लिक्विड से फिल्ड होते हैं। अब hydraulic jack की वर्किंग समझे तो जब भी इस हैंडल के ऊपर फोर्स एक्सर्ट करी जाती है सो ये वाल्व ओपन हो जाती है due to the pressure and यहाँ से सर्टन फोर्स एक्सर्ट की जाती है due to liquid transferring this pressure to the piston B. यहाँ पे जो फोर्स एक्सर्ट होती है ऊपर की तरफ एक्सर्ट होती है एंड वो उस, वो फोर्स इस पिस्टन को ऊपर की तरफ लिफ्ट कर देती है, जिसकी वजह मदद से हम जो व्हीकल्स यहाँ पे पार्क किए गए हैं वो भी लिफ्ट हो जाते हैं। और जब व्हीकल एक सर्टन हाइट तक पहुँच जाता है तब हम इस लीवर को रिलीज़ कर देते हैं एंड ये जो वाल्व है ये ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाता है, जिसके कारण जो प्रेशर डिफरेंस है वो मेंटेन रहता है और व्हीकल अपनी स्टेडी पोजीशन पे बना रहता है। उसी तरीके से अगर हमें इस व्हीकल को नीचे लाना है तो हम इस हैंडल को ऊपर की तरफ करेंगे, जिसके कारण इसमें से जो फ्लूइड है वो धीरे-धीरे आके सिलेंडर पी में आ जाएगा, जिसके कारण प्रेशर डिफरेंस कम हो जाएगा और कार अपने आप नीचे की तरफ आ जाएगी। Hydraulic press के यूजेस मोस्टली ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में देखे जाते हैं और मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में भी देखे जाते हैं। अगला एग्जाम्पल देखते हैं Hydraulic brakes का। Hydraulic brakes भी पास्कल्स लॉ के ऊपर, hydraulic brakes भी पास्कल्स लॉ पे बेस्ड होते हैं। ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं ये एक हाइड्रोलिक ब्रेक को रिप्रेजेंट करता है। कंस्ट्रक्शन देखें तो यहाँ पे एक फुट पेडल होता है जो कि किसी ह्यूमन द्वारा Press किया जाता है। यहाँ पे एक होता है एक पिस्टन ए और यहाँ पे होता है piston B one and B two. इस कंस्ट्रक्शन में दो पिस्टन्स का यूज़ किया गया है। पिस्टन ए जो है उसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो कम है as compare to piston B one and piston B two. Piston B one and piston B two directly brake shoe के पास होते हैं और ब्रेक शू जो रिम ऑफ द व्हील के साथ में अटैच्ड होता है। सो, इसकी वर्किंग कुछ इस टाइप से होगी कि जब भी कोई ह्यूमन पेडल पे फुट रखता है सो पिस्टन ए के ऊपर समथिंग फोर्स अप्लाई होती है और ये फोर्स इस पाइप के अंदर जो लिक्विड है उसके थ्रू ट्रैवल करके पिस्टन बी वन और पिस्टन बी टू पे इक्वली एक्सर्ट होती है और ये piston B one and piston B two expand होते हैं और डायरेक्टली ब्रेक शू को Press करते हैं विंग व्हील रिम की तरफ, जिसके कारण घूमते हुए व्हील के ऊपर ब्रेक शू प्रेशर एक्सर्ट करता है एंड उसको रेजिस्टेंस वहाँ एंड वहाँ पे रेजिस्टेंस क्रिएट करता है, जिसकी वजह से ब्रेकिंग इफेक्ट देखने मिलता है। और एक बार अगर पेडल पे से फुट हटा लिया जाता है तो ये जो लिक्विड है यहाँ से प्रेशर रिलीज हो जाता है, पिस्टन वापस अपनी पोजीशन पे आ जाता है एंड जो पिस्टन बी वन है और बी टू है ये अपनी जगह से वापस कंट्रैक्ट हो जाते हैं और जो ब्रेक शू है उस वो एक अटैच स्प्रिंग की वजह से वापस अपनी पोजीशन में आ जाता है, जो इससे के जो व्हील रिम है वो फिर से फ्री हो जाता है घूमने के लिए। सो, इस कंस्ट्रक्शन में यहाँ पे एक छोटा सा प्रेशर भी यहाँ पे काफ़ी बड़ा इंपैक्ट लाता है और बड़े से बड़े व्हीकल को भी स्टॉप करता है। यहाँ पे छोटा सा एफर्ट यहाँ पे बड़ा इंपैक्ट ला पाया क्योंकि यहाँ पे जो cross sectional area of piston A है वो छोटा है as compare to the cross sectional area of piston B. So ये था hydraulic brakes का कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग। अब हमें hydraulic machines के बारे में एक चीज़ हमेशा याद रखनी है कि, कि जो एफर्ट होता है वो हमेशा लोड से कम होता है। Hydraulic machines में हमें एक बात हमेशा याद रखनी है कि जो एफर्ट होता है, effort is less than load while the distance moved by the effort is more than the distance moved by the load, such that the product of effort and distance moved by the by effort is equal to the product of load and the distance moved by load. ये सिर्फ उसी सिचुएशन में होता है जहाँ पे एनर्जी लॉस बिल्कुल भी नहीं होता। इसका मतलब वर्क डन बाय एफर्ट जो होगा इक्वल होगा वर्क डन बाय लोड के। हेंस जो मैकेनिकल एडवांटेज होगा वो होगा लोड अपॉन एफर्ट, जो कि होगा ग्रेटर देन वन, और वेलोसिटी रेशियो होगा distance moved by effort Upon distance move by load, जो कि ग्रेटर होगा वन से। Hence hydraulic machine act like a force multiplier. तो आज हमने पढ़ा hydraulic machines के बारे में। मिलते हैं अगले वीडियो में।